गोड़ापनों इस्टुडेंट्स है यहरे बच्चों हिंदी की कच्छा में आप सभी का स्वागत है हम लोग एक बहुत ही महत्पूर्ण पाठ भासा और आध्मित्ता इसके लेखक है प्रोफेसर जी सुन्दरेड़ी इसको पढ़ रहे हैं कुछ पर गद्यांसों पर आधारित महत्पूर्ण प्रश्न को हम लोगों है चार गध्यांस पढ़े तधा ब मैं उस पर आधारित प्रस्नों के उत्तर भी संझेँ आज से इस चार और गध्यांस तथा उन पर आधारी प्रश्णों को पढ़ेंगे चलिए इसी दिए मनों पाट पर आते हैं कि जाला पर लाज़ने कभी कभी अन्य संस्कितियों के प्रभाव से और अन्य जातियों के संसर्व से भासा में नए सब्दों का प्रवेश होता है और इन सब्दों के सही प्रयावाची सब्द अपनी भासा में ना प्राप्त हों तो उन्हें वैसे ही अपनी भासा में सुष्यार करने में किसी भी भासा भाशी को आपत्ति नहीं होनी चाहिए यही भासा की सजीवता और भासा की सजीवता इस नविंता को पोटा आत्मसाथ करने पर ही निर्भर करती है देखें, बहुत बड़ा पैसेज नहीं है, बहुत बड़ा अनुच्छेद रही है, उप्रियुक्त गद्यांस का संदर्व लखिए, पहला प्रस्ट तो संदर्वन जानते ही है, इस पर पाठ का नाम हो उस लेखक का नाम, अथ्वा गद्यांस के पाठ हों लेखक का नाम लेखर के उन्सार भासा किस प्रकार सम्रिद्ध होती है लेखर के उन्सार भासा में नवींता किस प्रकार आती है यह पांच प्रस्ट दिए गए हैं इनका उत्तर आप लोग इस गद्यांस को अच्छी तरह से पढ़े और इसके बाद समझे अलाकि मैं इन प्रस्टों का उत् पहला है संदर्व तो प्रस्तुत के ध्यान्स प्रसित्य समालोचक और निवन्दकार प्रोफेसर जी सुन्दर रेटिर वारा लिखित भासा और अधुनित्ता नामक निवन्द से चैनित है लेखांकी तंस्की व्याख्या लेखक के अंसार किसी दूसरी संस्कृती अत्वाज मिलने पर उन्हें उसी रूप में स्विक्यार कर लेना चाहिए भासा की सजीवता के लिए भासा में नविन्ताओं का समाविस करना परमावस्चक है अगला प्रश्न लेखर के अंचार भासा किस प्रकार सम्रिद्ध होती है अगला प्रश्न लेखर के अंचार भासा में नविन्ता किस प्रकार आती है तो लेखर के अंचार भासा में नविन्ता उसमें सजीवता और परिवर्टन सीलता लाने से आती है उसे सजीव बनाए रखना चाहिए गसील वह परिवर्टन सील है तभी उसमें नविन्ता आएगए चलिया अगला कद्यांस चलिया नए सब्द नए महावरे यों नई रीतियों के प्रयोगों से युक्त भासा को व्यावरित्ता परदान करना ही भासा में आधुनित्ता लाना है दूसरे सब्दों में केवल आधुनिक युगीन विचार धाराओं के अनुरूप नए सब्दों के गढ़ने मात्र से देवहार में लाना ही भासा को आधुनिक्ता परदान करना है यहां से यहां तक देखिए अंडरलाइन दे रिखांकित है तो प्रयूप गढ़ने मात्र से भासा का विगास नहीं होता उपरिक्ट गढ़्यांस के माधन से लेखक किन विद्वों पर प्रकास जाला है तो उतर देखें संदर्भोगा प्रस्तुत गढ़्यांस प्रसिद्ध समान लूचर को निवनिकार प्रुक्सेजी सिंदुरेडी द्वारा लिकित भासा और अजुनिता नाम अगनेमान से च तरह समकें कि नवीन पारिवासित सब्सक्राइबरांउ को प्रखतिएं को प्रयोग करें तीसरा प्रशन है कि स्कारान से भासा में आजुनिता लाई जा सकती है अगला प्रस्ण किसके गढ़ने मात्र से भासा का विकास नहीं होता तो अंसर होगा सब्दों के नए सब्दों के गढ़ने मात्र से ही भासा का विकास नहीं होता अगला प्रश्ण उपरिव्त गद्यांस के माध्यम से लेखक ने किन बिन्दों पर प्रकाश डाला है उपरिव्द गद्यांस के माध्यम से लिखर का विचार है कि भासा में आजमित्या लाने के लिए यह आउस्चक है कि नवीन सब्दों नवीन मुहावरों यो नवीन दीतियों के आधार पर भासा को द्यवहारिक बनाने के प्रयाज किये जाएं अगला गद्यांस 6 नवीनी करां कितना ही प्रसस्त कार्ज क्यों नहीं हुआ हो उस प्रक्रिया में भूला नहीं चाहिए कि भासा का मुख्य कार्ज सुवस्पष्ट अव्यक्ति है यदि सुवस्पष्टता यो निदिश्टता से कोई भी वासा बंचित रहे तो वासा चिरका साल तक जीवित नहीं रह सकेगी नए सब्दों के निर्माण में भी यह बाद सोचनी चाहिए इस अंदर में यह भी याद रखना चाहिए कि हम पूर्वा ग्रहों से मुक्त होकर उस सब्द की मूल आत्मा तथा सार्थक्ता पर उनुक्त विचार कर सके पाठका सिर्षक के प्रोफेशर जी सुंदर अड़्डी रेखांकी तनसकी व्याच्ख्या चलिए रेक्षांकी तनसकी व्याख्या देखते हैं तो पहला पाठका सिर्षक हो गया लेखक का ना व्याच्पर के अंसार है बाषा का प्रमुकार्ण भावनाओं और विचारों की अव्यक्ति है य यह यह किसी भासा में अस्वाश्चता का गुम नहीं है अत्रवा भासा में निर्देश देने की छंता नहीं है तो ऐसी भासा बहुत समय तक जीविद नहीं रह सकती है अगला प्रश्च्ण है किन विशेश्चताओं के अभाव में भासा चिर्काल जीवि नहीं होती तो सुष्पस्टता यों निर्दिश्टता के अभाव में भासा चिर्काल जीवि नहीं होती अगला प्रश्च्ण है सार्थक्ता और उम्व्म्ठ सब्दका अर्ध्य करें सार्थक्ता का मतलब होता है अभ्यों का मतलब होता है सोतंत्र बंधन्से ग्रह अलाबश्ट यह को परवा ग्रह हों से मुख्थ को चोड़कर विचार करने का साथ है कि सब्द की मूल आत्मा क्या है हम इसा चोड़कर कि अगला प्रस्ट नहीं नहीं सब्दों के निर्माण के समय किन विल्वों पर ध्यान देना चाहिए नहीं सब्दों के निर्माण के समय कुर्वा ग्रहों से मुक्त होकर उस सब्द की मूलात्मा तथासार्थक्ता पर उन्मुक्त विचार करना चाहिए अंतिम अनुच्छे यदिया नवीनी करन सिर्फ कुछ पंडितों और आचार्जों की दिमागी कसरत ही बनी रहे तो भासा गसिल नहीं होती भासा का सीधा संबंद प्रयोग से है और जन्ता से यदि नहीं सब्द अपने उद्गम अस्थान में ही अड़े रहें और कहीं भी उनका प्रयोग नहीं किया जाए तो उसके पीछे कुद्देश पर पुठारागात होगा भासा का समंद किस से है तो सीधी सी बात है भासा का सीधा समंद प्रयोग उसके तो जोने लगे गी इसके पीछे कुद्धिस पर कुठारागात होगा यहां कुठारागा सबसे आसा है भासा जिस देन स्थिर हो गई उसी दिन से उसमें च्छाय आरम हो जाएगा वो समाप्त होने लगेगी लेखांकी तो सीधा समय प्रयोग और जनता से है तो इसका दिनाउस की व्याख्या ने आप झाले पिफ्रकृतित की जाती है उत्नी ही जीवन योंची रस्थाई होती है एक पाठ का लेख सीर्षक या लेखक का नाव तो पाठ का सीर्षक भासा और अधनिक्ता लेखक का नाव प्रोफेसर जी सुन्दर रिट्टी पहर वेच्चों आपका एक महत्पुन पाठ समाप्थ हुआ आप सभी लोग तो अच्छी तरह से इन प्रश्णों का अभ्यास कर ले एक बार अच्छी तरह से इसको पढ़कर और समझ लेख कहें कोई परिशानी होती है समयने में कोई दिक्कत आधी कट नहीं आती है तो जरूर शंपर करें हमसे किसी भी समय बात आप कर सकते हैं थैंक्यू आल दे बेस्ट